स्टापलस के पॉपिलर शो ये रिष्टा क्या कहलाता है कि आने वाले एपिसोड इंट्रस्टिंग होने वाले हैं अर्मान और अभीरा पहुचेंगे एक पार्टी में और रूही से ये बरदाश्ट नहीं होगा तो वो भी उन्हें फॉलो करते हुए वहाँ पहुच जाएगी अर्मान और अभीरा को पहले तो एंट्री में देखा जाएगा अर्मान अभीरा को लेकिन इस सब के बीच में अभीरा थोड़ी डिस्ट्राक्ट हो जाएगी क्योंकि उसे इस पार्टी में दिख जाएगी चारू और अभीरा चली जाएगी चारू को कंफरंट करने के लिए और चारू अभीरा से रिक्वेस्ट करेगी कि वो ये बात किसी को भी ना पताए जबकि अभीरा उसे कहेगी कि वो कब तक सत चुपा लेगी और उसे सला देगी कि वो खुदी सभी को सब कुछ बता दे अभीरा की ना मौझूदगी का फायदा उठाते हुए रूही अर्मान के साथ डांस करना शुरू करतेगी दोनों का डांस तो बहुत अच्छा होगा लेकिन अर्मान के फेस पर एक ओक्वर्डनेस क्लियरली नजर आ रही होगी रूही इस ऑक्वर्डनेस को इग्नॉर करती रहेगी लेकिन जब अभीरा इन दोनों को डांस करते हुए देखेगी तो उसे बड़ा अजीब लगेगा वो जेलस तो नहीं होगी लेकिन एक दूसरे के साथ दो लोग जब इतने अनकमफर्टेवल हो तो उनके रिष्टे को लेकर हर किसी को डाउट तो होगा ही अभीरा को बिल्कुल पसंद नहीं आएगा अर्मान का रूही के साथ इस तरह डांस करना और वो वहाँ से एग्जिट कर लेगी पार्टी से बाहर जाकर अभीरा अकेले ही डांस कर रही होगी उसमें वैसे भी कुई चपल नहीं पहनी होगी उसकी हील्स तूट गई होगी तो अर्मान भी अपने शूज उतारेगा और अभीरा को जोइन कर लेगा और दोनों का एकदम क्रेजी वाला साइट देखने को मिलेगा जहां सडक के बीचों बीच नंगे पैर ये दोनों डांस कर रहे होगे मस्ती कर रहे होंगे और डिफ्रेंस ये होगा कि अर्मान अभीरा के साथ बहुत कमफरटेबल होगा इन दोनों को इंजोई करता देख ओविसली रूही बीच में आएगी और अर्मान को पाटी में खीच कर ले जाने लगेगी लेकिन अर्मान रूही का हाथ तो छुड़वा नहीं पाएगा पर दूसरे हाथ से वो अभीरा को भी अपने साथ ड्रैक करके पाथी में ले जाएगा ये एक टिपिकल लव क्राइंगल वाला सीन होगा जहाँ पर अभीरा सबसे बीचे होगी बीच में अर्मान और अर्मान को ड्रैक करकर ले जा रही होगी रूही कैसे रूही को खुद से दूर करेगा अर्मान कैसे उसकी ये ओक्वर्डनेस रूही समझेगी ये देखना इंट्रस्टिंग होगा या फिर उससे पहले अभीरा ही इन दोनों के रिष्टे का सच पता लगा लेगी ये बता चलेगा आने वाले एपिसोड में